हेलो एवरीवन, तो हम बात करेंगे आज Newton Laws Of Motion की। ये है हमारा नया लेक्चर और इससे पहले आप लोग काइनेमेटिक्स पढ़ चुके हो। काइनेमेटिक्स में आप अब तक इफेक्ट पढ़ रहे थे, उसके पीछे का कॉज क्या होता है वो आज आप इस इस लेक्चर में पढ़ने वाले हो, इस चैप्टर में पढ़ने वाले हो। Newton Laws Of Motion में, या फिर इसको डायनेमिक्स भी बोलते हैं, काइनेटिक्स भी बोलते हैं, राइट। यहाँ पे हम लोग किसकी बात करने वाले हैं कि कोई भी मोशन अगर हो रहा है, किसी भी बॉडी के अंदर वेलोसिटी आ रही है, किसी बॉडी के अंदर एक्सेलरेशन आ रही है, या उसका डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, किसकी वजह से हो रहा है, उसके पीछे की क्या फोर्स है, कौन सी फोर्स लगी। तो यहाँ पे हम दो चीजों की बात करेंगे। सबसे पहले मैं क्लासिकल मैकेनिक्स की बात करूंगा, जो galileo उसके बाद newton, दोनों ने मिलकर बनाई थी। वैसे newton का, का कंट्रीब्यूशन ज्यादा था, बट galileo का भी काफी अच्छा पार्ट उसमें था, राइट। सबसे पहले हम उसकी बात करेंगे, लेकिन फिर उसके बाद हम चले जाएंगे Newton laws of motion chapter पे। newton के तीनों लॉज कौन कौन से होते हैं। आज ही इंट्रोडक्टरी लेक्चर है, काफी इंपॉर्टेंट लेक्चर है। यहाँ पे आपको बहुत बेसिक बेसिक नॉलेज मिलने वाली है जो आप छोड़ देते हो काफी जगह पे, ठीक है। तो सबसे पहली बात करते हैं हम लोग galileo का क्या कंट्रीब्यूशन था और newton का क्या कंट्रीब्यूशन था, ठीक है। galileo ने एक्चुअल में एक शुरुआत की, उसने जानना चाहा कि हर बॉडी को चलाने के लिए या हर बॉडी को मोशन में रखने के लिए, या फिर या फिर अगर कोई बॉडी कांस्टेंट वेलोसिटी से भी चलना चाहती है तो क्या उसके लिए भी हमें एक कंटिन्यूअस फोर्स लगानी पड़ेगी। ये कुछ सवाल थे जो galileo के मन में भी थे और newton के मन में भी थे, राइट। फिर आपको पता होगा कि newton ने काफी ज्यादा स्टडी करने के बाद कुछ लॉज बनाए, कुछ newton के लॉज बनाए, और उसने एक बुक, थोड़े दिन बाद एक बुक को निकाला और उस बुक का नाम क्या था, शायद मैं अच्छे से इसको प्रोनाउंस ना कर पाऊं, बट फिर भी एक बार बोलता हूं, फिलोसफी, फिलोसफी नेचुरलिस प्रिंसिपिया मैथमेटिका। ये जो फेमस होती है बुक, ये फेमस है प्रिंसिपिया के नाम से, राइट। अगर आप गूगल पे भी प्रिंसिपिया डालोगे तो आपको ये बुक मिल जाएगी, राइट। तो आपको पता है कि इस बुक के अंदर उसने पूरा एकदम newton के लॉज जितने भी तीन बनाए थे उसने पूरा उसको एक्सप्लेन किया था, राइट। एक्चुअल में इसने क्लासिकल मैकेनिक्स बनाई थी। 1687 में ये बुक आई थी। 1687 आप लोगों को पता है कि बहुत पहले की बात है, मतलब बहुत पुरानी बात है, है ना। 1687 में ये बुक आई और आप लोगों को पता होगा कि उस टाइम पे ना तो स्पेशल रिलेटिविटी थ्योरी आई थी और ना ही क्वांटम मैकेनिक्स आया था, राइट। तो ये बुक बहुत पुरानी है। तो इसने क्लासिकल मैकेनिक्स को बनाया कैसे, मैं आपको बताता हूँ। क्लासिकल मैकेनिक्स को बनाने के लिए ना चार चीजें डिफाइन करी गई, मैं आपको बताता हूँ। बहुत सिंपल चीज है, चार चीजें मैंने आपको आपके लिए बना के रखी है। ये चार ब्लॉक्स आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। एनवायरनमेंट, फोर्स, बॉडी और एक्सेलरेशन, राइट। तो आपको मैं बताता हूं कि फोर्स के बारे में सबसे पहले डिफाइन करा गया। फोर्स को बोला गया कि फोर्स क्या चीज होती है, मैं आपको बताता हूं। Force is the interaction between the body and the environment, आप ऐसा मान के चलो, ठीक है। तो इसको बोलते हैं, ये जो यहां से यहां तक है ना पूरा एनवायरनमेंट से बॉडी तक, इसको बोलते हैं लॉज ऑफ फोर्स।
लॉज ऑफ फोर्स। और जो आपको पता है कि अगर किसी भी बॉडी के ऊपर फोर्स लगेगी तो उसके अंदर एक एक्सेलरेशन आता है। एक्सेलरेशन आप लोग पढ़ चुके हो काइनेमेटिक्स में, इसको बोलते हैं लॉज ऑफ मोशन, जिससे मोशन आ सकता है या फिर मोशन के स्टेट में चेंज आ सकता है, राइट। तो लॉज ऑफ फोर्स और लॉज ऑफ मोशन, इन दोनों को मिला के ही क्लासिकल मैकेनिक्स बनी। क्या बनी? क्लासिकल मैकेनिक्स बनी। आपको पहले ही बता दूं कि क्लासिकल मैकेनिक्स में इस बात को याद रखोगे आप लोग कि क्लासिकल मैकेनिक्स सिर्फ और सिर्फ पॉइंट ऑब्जेक्ट के लिए डिफाइन होती है, राइट। अब सब लोग पूछेंगे, सब लोग बोलेंगे कि पॉइंट ऑब्जेक्ट क्या होता है, पॉइंट ऑब्जेक्ट तो बहुत छोटा सा ऑब्जेक्ट होगा, है ना? नहीं, पॉइंट ऑब्जेक्ट मैं भी हो सकता हूँ, पॉइंट ऑब्जेक्ट आप भी हो सकते हो, पॉइंट ऑब्जेक्ट एक हाथी भी हो सकता है, पॉइंट ऑब्जेक्ट एक पहाड़ भी हो सकता है, पॉइंट ऑब्जेक्ट हमारी अर्थ भी हो सकती है, राइट। डिपेंड करता है कि जिस बॉडी को हम कंसिडर कर रहे हैं उस बॉडी की डायमेंशन क्या है। अगर उसकी डायमेंशन हमारे डिस्टेंस से, जो हम डिस्टेंस चलने वाले हैं, जो हमारी, जो हमारा डिस्प्लेसमेंट होने वाला है, अगर उससे नेग्लिजिबल उसकी डायमेंशन है तो फिर मैं क्या बोलूंगा कि वो पॉइंट ऑब्जेक्ट है। जैसे फॉर एग्जांपल universe के लिए हमारी अर्थ जो है वो पॉइंट ऑब्जेक्ट है, ठीक है। हमारी अर्थ के लिए हम पॉइंट ऑब्जेक्ट हैं, ठीक है ना। हमारे लिए एक चींटी पॉइंट ऑब्जेक्ट है। ऐसे ही हर चीज को पॉइंट ऑब्जेक्ट माना जा सकता है। एक और बात, जितनी भी चीजें मैं आप आज बोलूंगा, मैं हमेशा ये कंसिडर करके चलूंगा कि कोई भी बॉडी, जो भी मैं कंसिडर कर रहा हूं, मैं ब्लॉक मान रहा हूं या मैं कुछ भी मान रहा हूं, हर बॉडी रिजिड है। रिजिड बॉडी का मतलब क्या होता है कि सारे पार्टिकल्स साथ में चलेंगे। ऐसा कभी नहीं होगा कि मैं फोर्स लगाऊंगा और बॉडी टूट जाएगी और बॉडी बिखर जाएगी। मिट्टी का गोला होगा तो मैं उस मिट्टी के गोले को हाथ में पकड़ूंगा तो वो टूट जाएगा, ऐसा नहीं है। मैं ठोस बॉडी की बात कर रहा हूं। ठोस का मतलब होता है कि बॉडी की डायमेंशन चेंज होने वाली नहीं है। है बात समझ में? तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर एक पॉइंट बॉडी का एक पार्टिकल की अगर, अगर वेलोसिटी v है तो दूसरे पार्टिकल की वेलोसिटी भी क्या होनी चाहिए, v, राइट। अगर ऐसा होगा तो ही मेरे ये लॉज वैलिड होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे, ठीक है। इन लॉज को हम रीडिफाइन करेंगे बाद में जब हम रोटेशन चैप्टर पढ़ेंगे। रोटेशन से पहले हम लोग सेंटर ऑफ मास पढ़ते हैं, तो सेंटर ऑफ मास के बाद कुछ नई डेफिनेशन आपको आगे मिलेगी, राइट। लेकिन सेंटर ऑफ मास से पहले जो मैं आज बताने वाला हूं वही चलेगा। इज इट क्लियर? ठीक है, एक और बात, यहां पे आपको दिख रहा होगा कि फोर्स ने दो चीजों को डिफाइन करा, फोर्स ने ही लॉज ऑफ फोर्स को डिफाइन करा और फोर्स ने ही लॉज ऑफ मोशन को डिफाइन करा, राइट। तो फोर्स यहाँ पे इंपॉर्टेंट पार्ट है और newton ने तीनों लॉज के अंदर फोर्स के ऊपर ही एम्फेसाइज किया है, फोर्स के ऊपर ही उन्होंने ज्यादा फोकस किया, राइट। तो फोर्स क्या होता है, सबसे पहले फोर्स को डिफाइन करेंगे हम लोग। तो सबसे पहले तो अगर मैं फोर्स को डिफाइन करूं लॉज ऑफ फोर्स की वजह से, तो force is the interaction between the body and the environment, ठीक है। और अगर मैं लॉज ऑफ मोशन के तरीके से उसको डिफाइन करूं तो फोर्स एक ऐसी चीज है जो किसी भी बॉडी पे लगेगी तो उसके अंदर एक एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करेगी।
Is it clear? ठीक है। बहुत सारे बच्चों को फोर्स की डेफिनेशन पता रहती है, पुश और पुल, बहुत सारे बच्चे बोलते भी हैं और वो बिल्कुल डेफिनेशन सही भी है, उसमें कुछ गलत बात नहीं है। जो भी हम पुश और पुल लगाते हैं किसी भी बॉडी की स्टेट ऑफ मोशन को चेंज करने के लिए, कोई बॉडी चल रही है उसको रोकने के लिए, कोई बॉडी रुकी हुई है उसको चलाने के लिए, कोई बॉडी सीधी चल रही है तो उसको मोड़ने के लिए, अगर ये काम हम करना चाहते हैं तो हम जो पुश और पुल लगाते हैं उसी को हम लोग बोलते हैं क्या, फोर्स, राइट। तो मैं आपको बताता हूं कि फोर्स के इफेक्ट क्या-क्या हो सकते हैं। फोर्स के इफेक्ट बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल ये किसी बॉडी की, अगर कोई बॉडी रेस्ट पे है तो उसको मोशन में भी ला सकती है, राइट। कोई बॉडी ऑलरेडी मोशन में है तो उसको रेस्ट पे ला सकती है, राइट। कोई बॉडी ऐसा भी हो सकता है कि कोई बॉडी सीधी चल रही हो तो उसकी डायरेक्शन को चेंज कर सकती है, राइट। या फिर ये फिर एक और काम कर सकती है जिसको हम बोलते हैं शेप को भी चेंज कर सकती है। नहीं समझे? इतनी बात समझ में आ गई? तो ये सारे फोर्स के इफेक्ट हैं, रेस्ट से मोशन, मोशन से रेस्ट, डायरेक्शन चेंज या फिर शेप चेंज, राइट। ठीक है भाई, ये बात तो सही है। अब जितने भी फिलोसफर्स galileo से पहले थे वो सब एक ही बात सोचते थे। क्या सोचते थे मैं आपको बताता हूं। वो लोग सोचते थे कि अगर किसी भी बॉडी को कंटिन्यूअसली मोशन में रखना है तो कंटिन्यूअसली उसके ऊपर फोर्स लगा के रखनी पड़ेगी, एक्सटर्नल फोर्स लगा के रखनी पड़ेगी, भले ही आपको उसको कांस्टेंट वेलोसिटी चलाना है। वो ऐसा सोचते थे, ठीक है। मतलब कि आपको एक फोर्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी अगर कोई बॉडी कांस्टेंट वेलोसिटी चलना चाहती है तो, ठीक है। लेकिन galileo ने एक बात सोची, फिर galileo ने इसके ऊपर स्टडी करना स्टार्ट किया, ठीक है। और newton का पहला लॉ क्या था मैं आपको बताता हूं। newton के पहले लॉ को समझने के लिए ना हम लोग थोड़ी सी एक छोटी सी कंसिडरेशंस कर रहे हैं, थोड़ा सा इमेजिन कर रहे हैं। देखो मैं शॉर्टकट में ही पढ़ा सकता हूं, लेकिन थोड़ा सा मैं आपको इमेजिन करवाना चाहता हूं। बस फर्स्ट लॉ की बात बताऊंगा, ठीक है। आप लोग करो क्या, आप लोग एक ऐसा सिस्टम लो जहां पे आपकी फोर्स ऑलमोस्ट जीरो हो जाए, नेट फोर्स, ठीक है। हालांकि प्रैक्टिकली हम ऐसा सिस्टम बना नहीं पाएंगे, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग करेंगे क्या, आप ऐसा मान के चलो कि हमारे पास कोई ब्लॉक है, ठीक है। चलो कोई ब्लॉक ही नहीं मान लो, कोई कार मान लो, छोटी सी कार आती है ना खिलौने वाली, उस कार को मान लो। वो जो कार है ना, मान लो कि मैंने उसको धक्का देके किसी हॉरिजॉन्टल सरफेस पे फेंक दिया, ठीक है। हॉरिजॉन्टल सरफेस पे उसको धक्का दे दिया तो वो कुछ दूर चलती है, फिर वो रुक जाती है, राइट। मुझे नहीं पता क्यों रुक रही है वो, अभी उसके बारे में बात नहीं करेंगे, ठीक है। अब मैंने क्या करा, मैंने सोचा यार कुछ करता हूं ताकि ये थोड़ा और दूर तक चले, ठीक है। मैंने क्या किया, मैंने उसके जो व्हील्स थे ना, छोटे छोटे व्हील्स थे, उनके ऊपर ना ऑयल लगा दिया, लुब्रिकेंट लगा दिया कोई भी, ठीक है। फिर से चलाया, थोड़ा और ज्यादा डिस्टेंस तक चली, मतलब अब उसकी वेलोसिटी घटने का रेट कम हो गया थोड़ा, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, फिर मैंने उसको दोबारा उठाया, फिर मैंने नीचे वाले सरफेस पे भी लुब्रिकेंट डाल दिया और उसके व्हील्स पे भी लुब्रिकेंट डाल दिया, अच्छा वाला लुब्रिकेंट, ठीक है। फिर उसको चलाया, सेम धक्का दिया, सेम फोर्स दी, और दूर तक गई। अच्छा, फिर मैंने एक और काम किया, मैंने बोला यार एक काम करता हूँ, हॉरिजॉन्टल सरफेस जो है ना मेरा, उसको सॉलिड की जगह थोड़ा लिक्विड टाइप का कर देता हूँ, ठीक है, थोड़ा और मतलब अच्छा सा सरफेस, जिससे थोड़ा और मैं ऐसा मान लेता हूँ जिससे थोड़ा क्या हो जाए, जिससे थोड़ा सा और मतलब फ्रिक्शन घट जाए, राइट। तो अब क्या हुआ, अब बॉडी और दूर तक गई, और जब मैंने ऑलमोस्ट फ्रिक्शन को जीरो ही कर दिया, मतलब ऑलमोस्ट मैंने एक फोर्स तो जो थी जो उसको रोक रही थी, मैंने उसको ऑलमोस्ट जीरो ही कर दिया, तो अब क्या हुआ, अब बॉडी कांस्टेंट वेलोसिटी से परमानेंटली चल रही है, मेरी कोई फोर्स की रिक्वायरमेंट नहीं है, मैंने एक बार उसको स्टार्ट कर दिया, बस उसके बाद चलती जा रही है, कोई इसको रोकने वाला नहीं है। अच्छा, फिर वहाँ से इन दोनों को बात समझ में आई, galileo को भी बात समझ में आई, newton को भी बात समझ में आई। newton ने तो खैर लॉज बना दिए थे, लेकिन ठीक है ना। तो, अ, उन्होंने बोला कि इसका मतलब ये हुआ कि अगर एक बॉडी के ऊपर नेट फोर्स जीरो है तो वो बॉडी कॉन्टिन्यूअसली चलती रहेगी, है ना, और अगर किसी बॉडी के ऊपर नेट फोर्स जीरो है तो वो कंटिन्यूअसली रेस्ट पे ही रहेगी, समझे। लेकिन यहाँ पे एक वर्ड मैं बोल रहा हूँ, नेट फोर्स, नेट के बिना मत बोलना कुछ भी। अगर आपने नेट को छोड़ दिया तो इसका मतलब फिर आप, आपका लॉ सही नहीं है। तो newton ने स्टेटमेंट दिया प्रिंसिपिया मैथमेटिका में, उसने स्टेटमेंट दिया कि if the net force on a body is zero, that means if a body is at rest will remain at rest, if a body is in motion will remain in uniform linear motion. अगर कोई बॉडी यूनिफॉर्म लीनियर मोशन में है, यूनिफॉर्म लीनियर मोशन का मतलब होता है वेलोसिटी कांस्टेंट है, तो वो कांस्टेंट वेलोसिटी से ही चलती रहेगी, ठीक है इतनी बात। तो newton का जो फर्स्ट लॉ था भाई साहब, फर्स्ट लॉ, इंपॉर्टेंट लॉ, उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला, newton बाबा ने बोला कि if F net on a body is zero, net force अगर जीरो है तो हम लोग बोलेंगे कि अगर बॉडी रेस्ट पे है तो वो रेस्ट पे ही रहने की कोशिश करेगी, राइट, और अगर कोई बॉडी चल रही है तो वो चलते रहने की कोशिश करेगी, राइट। कोई बॉडी अगर यूनिफॉर्म मोशन में है तो उसी में यूनिफॉर्म मोशन में ही रहने की कोशिश करेगी, राइट। ये था हमारा पहला, पहला लो, फर्स्ट लो, ठीक है, ठीक है। ये तो स्टेटमेंट हो गई, newton की स्टेटमेंट उन्होंने बोल दी और ये बात हमें समझ में आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे यार, अगर मान लो कि ठीक है newton ने ये बात बोल दी और ये बात हमें समझ में भी आ गई, newton ने जब फर्स्ट लॉ को डिफाइन करा उस टाइम पे रेफरेंस फ्रेम भी उसी के साथ डिफाइन हुए। रेफरेंस फ्रेम के बारे में सब लोगों ने सुना होगा, कोई नई चीज नहीं है आप लोगों के लिए, ठीक है, फिर भी मैं आपको एक बार और बताऊँगा आप लोगों को। लेकिन रेफरेंस फ्रेम भी यहीं से डिफाइन हुए थे।
ठीक है, इतनी बात वो हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले उन्होंने बोला कि क्या हर बॉडी के अंदर ये क्षमता होती है, हर बॉडी के अंदर ये क्या ही क्षमता होती है? जी होती तो है, ठीक है, लेकिन क्या हर बॉडी की, मतलब हर बॉडी को अगर मान लो, फिर उन्होंने इस, इस लॉ को थोड़ा अलग तरीके से डिफाइन करा। उन्होंने बोला अगर किसी भी बॉडी को रेस्ट से मोशन में लाना है, मोशन से रेस्ट में लाना है, तो नेट फोर्स लगानी जरूरी होती है, राइट, वो भी इसी का पार्ट है, ठीक है। अच्छा, तो अब उन्होंने एक नया टर्म डिफाइन करा जिसको हम बोलते हैं inertia. क्या बोलते हैं भाई? inertia. क्या होता है inertia, कोई बताएगा मुझे? What do you mean by inertia? बोलो। inertia बहुत सिंपल चीज है, किसी भी बॉडी की एबिलिटी, किसी भी बॉडी की एबिलिटी अपनी स्टेट में रहने की, राइट। अगर कोई बॉडी रेस्ट पे है तो वो रेस्ट में रहना चाहती है, तो उसकी एबिलिटी, मतलब मैं उसको जबरदस्ती बोल रहा हूँ नहीं तू मोशन में चल, तू मोशन में चल, तू मोशन में चल, लेकिन फिर भी अगर वो नहीं जा रही है तो उसके अंदर एबिलिटी है अपनी स्टेट ऑफ मोशन को सेम रखने के लिए, राइट। फिर ऐसी अगर कोई बॉडी यूनिफॉर्म मोशन में चल रही है तो उसको मैं बोल रहा हूँ रेस्ट पे चल, लेकिन वो नहीं जा रही, तो उसके अंदर भी एक एबिलिटी है जो उसको अपने मोशन में बरकरार रख रही है, राइट। उस, उस एबिलिटी को हम लोग बोलते हैं inertia. Is it clear? या फिर मैं ऐसा भी बोलता हूं कभी कभी, ability to bear the force without any change in state of motion. Force को सहने की क्षमता को बोलते हैं inertia, ऐसा मान के चलो, ठीक है। एक बात और बता दूं कि inertia को जब आप मेजर करते हो तो वो आप मा-, मास की फॉर्म में मेजर करोगे, मतलब जिसका जितना ज्यादा मास उसका उतना ज्यादा inertia, सिंपल सी बात है, ठीक है। मास के बढ़ने से inertia बढ़ता है। क्या इतनी बात समझ में आई? मास के बढ़ने से inertia बढ़ता है, ठीक है। ओके, देखो inertia एक नया वर्ड आ गया, मास एक नया वर्ड आ गया। मास को तो आप, आप सब लोग जानते हो, जो जितना भारी इंसान होगा उसका inertia उतना ज्यादा होगा, क्योंकि आप सोच के देखो, मैं अगर एक पतले से इंसान को थप्पड़ मारूं तो उसका स्टेट ऑफ मोशन चेंज हो जाएगा, वो रेस्ट पे है तो मोशन में आ जाएगा एकदम, है ना, गिर जाएगा या कुछ भी हो जाएगा। लेकिन अगर मोटे इंसान को मैं वही उतनी फोर्स से थप्पड़ मारूं तो हो सकता है वो ना भी गिरे, हो सकता है वो अपनी जगह से हिले ही ना, क्योंकि उसके फोर्स सहने की क्षमता ज्यादा है, राइट। वैसे ही आप एक पत्थर का एग्जाम्पल ले सकते हो, छोटा पत्थर बड़ा पत्थर, ठीक है ना। छोटे पत्थर पे लात मारोगे तो दूर जाएगा, बड़ा पत्थर अपनी जगह पे बना रहेगा, राइट, क्योंकि उसका inertia ज्यादा है। inertia तीन टाइप के होते हैं भाई साहब, सब लोगों को पता ही होगा, वैसे तो मैं फिर भी मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा। तीन तरह के, तरह के inertia होते हैं। पहला होता है inertia ऑफ रेस्ट, ठीक है, दूसरा होता है inertia ऑफ मोशन, और तीसरा होता है भाई inertia of direction. Inertia of direction, what is inertia of rest, what is inertia of motion and what is inertia of direction. Example के थ्रू समझते हैं भाई, ठीक है। inertia ऑफ रेस्ट का एग्जाम्पल मैं सबसे पहले आपको थोड़ा सा छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा। फॉर एग्जाम्पल कि आप लोग बस में जाके बैठ गए, ठीक है, आप लोगों ने बढ़िया दारू वारू पी हुई है, ठीक है, एकदम बढ़िया से चखना वखना खाया हुआ है और अब आप नशे में हो, ठीक है।
आप लोग जाके बस में बैठ गए और बस रुकी हुई है अच्छे से, ठीक है, आप लोग मजे से सो रहे हो। अचानक कोई ड्राइवर आ गया, हैवी ड्राइवर, ठीक है, और उस हैवी ड्राइवर ने मान लो कि अचानक बस को बहुत तेजी से आगे चला दिया, तो उस टाइम पे होगा क्या? उस टाइम पे आप लोगों को एक झटका लगेगा और आप लोगों की बॉडी पीछे की तरफ बैंड हो जाएगी, राइट? क्योंकि आप लोगों की बॉडी बोल रही है मुझे रेस्ट पे रहना है, मैं रेस्ट पे थी तो मुझे रेस्ट पे रहना है, तो मुझे मोशन में मत लेके जाओ। इस inertia को बोलते हैं inertia ऑफ रेस्ट। मैं इसका एक और बहुत तगड़ा एग्जांपल दे सकता हूँ जो कोई नहीं बताएगा आपको। बहुत तगड़ा एग्जांपल है इसका ये। मान लो कि मेरे पास कोई रस्सी है, उसके साथ एक ब्लॉक अटैच है और नीचे भी एक रस्सी है, राइट? बहुत मतलब कई बार ये क्वेश्चन पूछ लेते हैं, मैं डायरेक्टली इसका आंसर बताता हूँ आप लोगों को। एक रस्सी ए है और एक रस्सी बी है, ऊपर वाली रस्सी का नाम ए है, नीचे वाली रस्सी का नाम बी है, ठीक है। आप ध्यान से देखो, यहाँ पे दो केसेस होते हैं। अगर मैं बी वाली रस्सी को पकड़ के खींचूं, ठीक है, तो मैं दो तरीके से इसको खींच सकता हूँ। मेरे पास दो केसेस हैं, कौन कौन से, ध्यान सुनना। पहला केस है कि अगर मैं इस वाली रस्सी को पकड़ के तेज खींचूं, मतलब अगर मैं एक सडन जर्क दूं तो क्या होगा? सडन जर्क देने से ये जो ब्लॉक है एम वाला ब्लॉक, ये inertia ऑफ रेस्ट की वजह से इस फोर्स को ऊपर की तरफ ट्रांसफर नहीं कर पाएगा। अचानक हो गया सब कुछ, है ना। अचानक अगर ऐसा हुआ तो होगा क्या, ये जो ब्लॉक है, ये एम ब्लॉक, ये ऊपर की तरफ इस, इस फोर्स को ट्रांसमिट नहीं कर पाएगा और जिसकी वजह से रस्सी यहां से टूटेगी। क्या इतनी बात समझ में आई? लेकिन अगर आप अपनी फोर्स को धीरे धीरे बढ़ाओगे, धीरे धीरे बढ़ाओगे, धीरे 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 धीरे, तो उस टाइम पे आपका ब्लॉक जो होगा वो धीरे धीरे मोशन में आना स्टार्ट होगा, हल्का सा मोशन में, जो आपको दिखेगा नहीं, और ये अपनी, ये इस फोर्स को ऊपर की तरफ ट्रांसमिट कर देगा। उस वक्त रस्सी यहां से टूटेगी। तो कभी-कभी आपसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं कंसेप्चुअली कि बताओ अगर हमने ऐसी कोई, अगर, अगर ऐसी कोई हमारे पास दो रस्सी हैं और हमने नीचे वाली रस्सी को सडन जर्क दिया तो बताओ कौन सी रस्सी पहले टूटेगी? तो बी वाली रस्सी टूटेगी। अगर आपने धीरे धीरे फोर्स को बढ़ाया तो बताओ कौन सी रस्सी टूटेगी? ए वाली रस्सी टूटेगी, ठीक है। It is a perfect example of the inertia of rest, right. अब बात करते हैं मोशन की। पता है inertia ऑफ मोशन क्या होता है? inertia ऑफ मोशन जो आपको दिख रहा है ना, ये inertia ऑफ मोशन, फिर से दोबारा वही एग्जाम्पल, आप दारू के नशे में बस के अंदर, ठीक है, बस चल रही है बड़े मजे से, आप लोग सो रहे हो, अचानक से कोई सामने आ गया तो आप हैवी ड्राइवर ने ब्रेक अप्लाई कर दिया, राइट। ब्रेक अप्लाई किए तो क्या होगा? हम्म, ब्रेक अप्लाई किए तो क्या होगा, सोचो एक बार। ब्रेक जैसे ही अप्लाई करेगा तो अचानक से एकदम आप लोगों को झटका लगेगा, आगे की तरफ झुक जाओगे, है ना। क्यों? क्योंकि आपकी बॉडी मोशन में थी और वो मोशन में ही रहना चाहती है। इसको बोलते हैं inertia ऑफ मोशन, राइट। हम्म, Good, inertia of motion. Third, inertia of direction. Inertia of direction का एग्जांपल, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप लोगों की कार चल रही है और आप लोगों को कार में कार अचानक से किसी टर्न को लेती है तो आप लोग बाहर की तरफ गिर जाते हो, राइट? क्यों? Inertia of direction. आप लोगों की बॉडी बोलती है नहीं मैं सीधे चल रही थी तो मुझे सीधे चलने दो, इसको बोलते हैं inertia ऑफ डायरेक्शन। तो inertia of rest, inertia of motion and inertia of direction, there are three inertias. आप लोगों को ये बात पता लग गई, राइट? गुड। एक और बात, जिस रेफरेंस फ्रेम में, रेफरेंस फ्रेम मैं आपको पहले भी बता चुका हूं काइनेमेटिक्स में, लेकिन अभी एक बात और बता रहा हूं, प्लीज सुनो। जिस रेफरेंस फ्रेम में newton का लॉज एप्लीकेबल होगा उस फ्रेम को बोलते हैं inertial frame of reference. Inertia से ही नाम बना, ठीक है। पहले लॉ का दूसरा नाम होता है लॉ ऑफ inertia, याद रखना इस बात को। फर्स्ट लॉ का एक और नाम होता है क्या? लॉ ऑफ inertia. तो कभी-कभी newton का पहले लॉ का नाम लॉ ऑफ inertia भी बोला जाएगा, राइट। तो law of inertia, what is law of inertia? जिसमें अगर नेट फोर्स जीरो हो तो बॉडी रेस्ट पे है तो रेस्ट पे रहेगी और मोशन में है तो मोशन में रहेगी, राइट। नेक्स्ट लॉ पे आते हैं अब। इसने मतलब एक तरीके से ऐसा ये चीज सिर्फ कंडीशंस डिफाइन करी, राइट। अब मैग्नीट्यूड की बात करते हैं, फोर्स के मैग्नीट्यूड की और फोर्स के डायरेक्शन की कौन बात करेगा? वो करेगा सेकंड लॉ बात, ठीक है। लेकिन newton के सेकंड लॉ पे आने से पहले आपको एक चीज डिफाइन करनी पड़ती है जिसको हम बोलते हैं momentum. अगर आपने momentum पढ़ लिया तो फिर आप newton का सेकंड लॉ अच्छे से डिफाइन कर पाओगे, अदरवाइज आपको दिक्कत होगी, ठीक है। What is momentum guys? Momentum को पढ़ने के लिए हम एक चीज समझते हैं, बहुत सिंपल चीजें बताता हूं आपको, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कि सामने से, मतलब आप लोग यहाँ पे रोड पे खड़े हुए हो, ठीक है, और आपके सामने से ना रोड पे मान लो कि दो ट्रक वाले आ रहे हैं, ट्रक छोड़ो साइकिल की बात करते हैं, ठीक है। एक साइकिल वन है और ये साइकिल टू है, राइट, इसको साइकिल टू मान लेते हैं, ठीक है। चलिए, साइकिल वन और साइकिल टू दोनों का मास सेम है, मास एम और मास एम। ये वाला आ रहा है मान लो तूफान की स्पीड पे, बिल्कुल एकदम मान लो कि इसकी स्पीड है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, और ये वाला आ रहा है मान लो थोड़ा सा कम स्पीड पे, मान लो दो मीटर पर सेकेंड। मैं आपको कुछ नहीं बता रहा हूं, ठीक है। आप लोग जैसे ही अपने सामने से दो साइकिल वालों को आते हुए देखोगे तो आपको पहले ही पता लग जाएगा कि कौन कौन मुझे चित्र भीतर कर सकता है, राइट। मेरी हड्डी पसली जो है ना कौन अलग अलग कर सकता है, ये बात आपको पहले से पता लग जाएगी। तो आप लोग देखते ही पता समझ, समझ जाओगे किसके सामने आना है और किसके सामने नहीं आना है, किसके सामने आना पाप है, राइट। तो आप लोग बीस मीटर पर सेकंड वाले के सामने बिल्कुल नहीं आओगे, क्योंकि आप लोगों को देखने पता, देखने से पता लग जाएगा कि भाई तो तूफान बन रहा है, है ना, और ये उड़ा देगा एकदम, है ना, बिल्कुल सही। तो आप लोग दो मीटर पर सेकंड वाले के सामने आना ज्यादा पसंद करोगे क्योंकि आप लोग उसको रोक सकते हो। तो ठीक है, ये बात समझ में आ गई। अब दूसरा एग्जाम्पल, दूसरे एग्जाम्पल में मान लो कि हमारे पास दोबारा फिर से एक पर्सन है, इस बार सामने से एक आ रहा है ट्रक, एक आ रही है साइकिल। ये ट्रक है और यह साइकिल वापस, ठीक है। दोनों की स्पीड पाँच मीटर पर सेकेंड है मान लो। किसके सामने आना पसंद करोगे? साइकिल के, है ना, क्योंकि आप लोगों को अच्छे से पता है साइकिल को आप लोग लात वात मार के भी गिरा विरा सकते हो या फिर रोक सकते हो, लेकिन ट्रक सपाट कर देगा, प्लेन कर देगा, खुरचना पड़ेगा, राइट? हाँ है ना, बिल्कुल सही बात। तो ट्रक के सामने आप बिल्कुल आना पसंद नहीं करोगे। इसका मतलब ये हुआ, यहाँ पे क्या चीज, एक मिनट, वेलोसिटी अलग अलग कर देते हैं, वेलोसिटी सेम थी, चलो यहाँ पे क्या चीज सेम थी? वेलोसिटी, लेकिन क्या चीज डिफरेंट थी? मास। यहाँ पे क्या चीज सेम थी? मास। क्या चीज डिफरेंट थी? वेलोसिटी डिफरेंट थी, राइट। तो इस वाले केस में वेलोसिटी डिफरेंट है, इस वाले केस में मास डिफरेंट है। तो मुझे एक बात समझ में आ गई कि इसका मतलब ये हुआ कि किस बॉडी में कितना मोशन है ये हमें देखने से पता लग जाता है। और यहाँ पे दो चीजों को, दो चीजों पर डिपेंड कर रहा है, बॉडी के अंदर कितना मोशन है कि ये दो चीजों पर डिपेंड कर रहा है, एक तो मास पे और एक वेलोसिटी पे, राइट। और quantity of motion contained in a body is defined by the momentum. ये बात याद रखो कि किस बॉडी में कितना momentum है ये कौन डिफाइन करेगा? मास और वेलोसिटी। momentum का मतलब क्वांटिटी ऑफ मोशन, ठीक है। तो क्वांटिटी ऑफ मोशन को क्या बोलते हैं? momentum बोलते हैं, राइट। और momentum जो होती है एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, इसका फॉर्मूला होता है m into v vector, m into v vector. What is v? V is the velocity, m is the mass. याद रखें, कुछ बच्चों के दिमाग में गलत फहमी रहती है कि मास और वेलोसिटी के बीच में डॉट प्रोडक्ट है या क्रॉस प्रोडक्ट है। ना तो डॉट है ना ही क्रॉस है, क्योंकि mass is a scalar quantity, right. Okay, तो momentum का फॉर्मूला आ गया मास इनटू वेलोसिटी। momentum की जो यूनिट आ जाएगी, ऐसा यूनिट क्या आ जाएगी बताओ जरा एक बार मुझे, वो आ जाएगी केजी मीटर पर सेकेंड। बहुत सिंपल सी यूनिट है भाई, कोई ज्यादा सोचने वाली बात नहीं है इसमें, ठीक है ना। अच्छा, तो ये आ गया हमारा momentum. हम्म, गुड। चलिए momentum डिफाइन हो गया, momentum की बात समझ में आ गई सब लोगों को, गुड। अब बात करते हैं newton के सेकेंड लॉ की। तो भाई newton का जो सेकेंड लॉ है ना, इसको हम कभी-कभी लॉ ऑफ momentum के नाम से भी जानते हैं, law of momentum, right. Law of momentum क्या बोलता है, जरा मेरी बात को ध्यान सुनना, स्टेटमेंट को सुनना जो मैं बोल रहा हूं, ठीक है। स्टेटमेंट बोलती है कि कभी भी अगर किसी बॉडी का momentum चेंज होता है, ठीक है, तो उसका रेट ऑफ चेंज, मतलब कि change in momentum upon time taken, कितने टाइम में कितना momentum चेंज हुआ, rate of change of momentum is equals to the force applied to that body. Okay, कौन सी फोर्स? Net external force. बार बार बोल रहा हूं, प्लीज प्रिसाइजली सुनो, नेट एक्सटर्नल फोर्स की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। तो the rate of change of momentum is equals to the net external force applied on the body, ठीक है। एक बात और, and the direction of the change of the momentum is in the direction of the application of the force. नहीं समझे?
मैथमेटिकल स्टेटमेंट बताता हूं। मैथमेटिकल फॉर्मूला था F net external is equals to d P vector by d t. इस डी बाई डी टी का मतलब क्या होता है? Derivative, rate of change. Rate of change of momentum with respect to time is equals to net external force. That is the formula for the second law और law of momentum. That is clear to everyone? Great. अब ये फॉर्मूला तो हमें समझ में आ गया भाई, F net equals to D P vector by D T, बहुत बढ़िया फॉर्मूला है, गुड। लेकिन मैं आपको दोबारा फिर से बोल रहा हूं, कुछ बच्चे जब भी आप, आपसे newton सेकंड लॉ पूछा था, कुछ बच्चे एकदम से दौड़ के पढ़ते हैं, एकदम एकदम बोलते हैं newton सेकंड लॉ ले F net equal to M A. गलत। F net equal to M A गलत, एकदम एकदम नहीं बोलना। हालांकि F net equal to M A भी आप बोल सकते हो, लेकिन अगर कोई मैथमेटिकल स्टेटमेंट पूछता है तो F net equal to D P by D T is more efficient answer, right, more precise answer. तो आप लोग ऐसा बोलोगे the rate of change of momentum is equals to the F net, okay, and the and the and the direction of change of momentum is along the net force applied. Clear everyone? ठीक है। फिर यहां से हमें एक, एक फॉर्मूला मिलता है, आप लोगों को अच्छे से पता है ये फॉर्मूला कि एफ नेट इक्वल्स टू, मैं बोल सकता हूं यहां से d by d t of what is P vector, it is m into v vector, right? सही बोल रहा हूं? गुड। तो F net vector would be equals to d m, तो एम तो कांस्टेंट है ना, d by d t v vector. हम लोग एम को कांस्टेंट मान के चल रहे हैं। जब newton ने ये लॉ बनाया था उस वक्त रिलेटिविटी नहीं आई थी, उस वक्त आ, ये भी नहीं आया था, क्या क्या बोलते हैं इसको, quantum physics, right, quantum mechanics भी नहीं आई थी, तो माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स की स्टडी नहीं हो रही थी और रिलेटिविटी की स्टडी नहीं हो रही थी, इसलिए मास को कांस्टेंट माना था। तो आप लोग ऐसा मान मान सकते हो। तो क्लासिकल मैकेनिक्स में हम लोग मास को कांस्टेंट ही मानेंगे। M into d v by d t, what is d v by d t भाई, पढ़ के आ चुके हो तुम लोग काइनेमेटिक्स में। D v vector by d t is a vector, तो F net equal to M A vector एक और फॉर्मूला बन गया, एक और रिलेशन बन गया जिसको आप डिफाइन कर सकते हो, राइट। तो F net equal to M A vector is the formula for the formula for the motion of the bodies. तो यहां से एक बात पता लग रही है हमें कि जब भी जब भी किसी बॉडी के ऊपर एक फोर्स लगेगी तो उसके अंदर एक एक्सेलरेशन आएगा, राइट। कोई दिक्कत नहीं। सेकंड लॉ समझ में आया, पहला लॉ समझ में आया। फर्स्ट लॉ ने क्या बोला था बताओ, फर्स्ट लॉ ने क्या बोला था बताओ। फर्स्ट लॉ ने बोला था कि अगर किसी बॉडी के ऊपर नेट एक्सटर्नल फोर्स जीरो होगा, उस बॉडी की बॉडी अगर रेस्ट पे तो रेस्ट पे रहेगी और एक्सेलरेशन जीरो है तो मतलब वेलोसिटी अगर कांस्टेंट है तो कांस्टेंट रहेगी, राइट। देखो यहाँ से डिफाइन हो रहा है वो। अगर आप नेट एक्सटर्नल फोर्स को जीरो डाल दोगे, इफ एफ नेट को मैं जीरो कर दूंगा तो क्या ए भी जीरो हो जाएगा, और ए जीरो होने का मतलब क्या होता है कि बॉडी रेस्ट पे है तो रेस्ट पे रहेगी और एक्सेलरेशन अगर अगर उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट है तो कांस्टेंट रहेगी, राइट। तो newton सेकंड लॉ एक बाप लॉ होता है, सबका बाप लॉ, क्योंकि ये फर्स्ट लॉ को भी डिफाइन करता है और थर्ड लॉ को भी डिफाइन करता है। क्लियर एवरीवन? ये बात समझ में आ रही है सब लोगों को? हम्म, पक्का?
गुड। नेक्स्ट बात करेंगे हम newton के थर्ड लॉ की। थर्ड लॉ बहुत सारे बच्चों को याद रहता है, मुझे पता है। फर्स्ट लॉ और थर्ड लॉ तो याद रहते हैं, सेकंड लॉ भूलते हो, सेकंड लॉ पे ज्यादा ध्यान दो, right. So what is third law? Third law को मैं बोल सकता हूँ, थर्ड लॉ को हम लोग कभी-कभी लॉ ऑफ action reaction भी बोलते हैं, और बहुत सारे बच्चों को पता रहता है ये, ठीक है, पता रहता है लेकिन फिर भी गलती करते हैं। तो इसकी स्टेटमेंट बहुत सिंपल सी है भाई कि every action has an equal and opposite reaction. ये बात सब लोगों को पता है, कोई भी बताने वाली बात इसमें नहीं है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट बात। थर्ड लॉ तो मैं समझ में आ रहा है, लॉ ऑफ action reaction होता है, ठीक है, इतनी बात तो समझ में आई, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी होती हैं लॉ ऑफ action reaction में। क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें होती हैं? आप किन्हीं भी दो फोर्सेस को action reaction नहीं बोल सकते। action reaction बनने के लिए कुछ हासिल करना पड़ता है, कुछ कंडीशंस को सेटिस्फाई करना पड़ता है, राइट। और वो कंडीशंस क्या क्या हैं? आप लोग क्या करते हो, जब भी दो इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस देखते हो ना, डायरेक्टली उसको action reaction बोल देते हो, राइट। नहीं, कुछ इंपॉर्टेंट बातें, कुछ कंडीशंस हैं जब action reaction को आप बोलते हो तो कुछ कंडीशंस होती हैं। क्या क्या कंडीशंस होती हैं, ध्यान सुनना। फोर्सेस जो होती हैं वो सेम लाइन पे लगनी चाहिए, साइमल्टेनियसली लगनी चाहिए, दूसरी बात। तीसरी बात, अपोजिट डायरेक्शन में लगनी चाहिए, डिफरेंट बॉडीज पे लगनी चाहिए, सेम नेचर होना चाहिए, right, and equal in magnitude होनी चाहिए। ये सारी कंडीशन सेटिस्फाई होंगी तभी आप किन्हीं दो फोर्सेस को action reaction बोलोगे, right. Same line, simultaneously, opposite direction, different bodies, same nature, equal in magnitude. For example, मान लो मैं किसी बॉडी पे दो फोर्सेस लगा दूं, एक बीस newton इधर और एक बीस newton इधर, तो मैं आपसे जब पूछता हूँ, बहुत सारे बच्चों से जब मैं पूछता हूँ बताओ ये action reaction है या नहीं है, बच्चे बोलते हैं यस सर action reaction. गलत बात, बोलना भी पाप है। क्यों? कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही यहाँ पे? Because both the forces are acting on the same body, action reaction हो ही नहीं सकती, है ना, नहीं है action reaction. एक और क्वेश्चन पूछता हूँ, मान लो कि मैंने बोला एक बीस newton ये लग रहा है और चलो कि चलो एक बीस newton मान लो इस बॉडी पे इधर लग रहा है, राइट। क्या ये action reaction है? बच्चे बोलते हैं यस सर, दोनों अलग अलग बॉडी से तो हैं सर, और दोनों इक्वल हैं, अपोजिट भी हैं और लग भी रही हैं, है ना। लेकिन भाई सेम लाइन पे नहीं है, ध्यान से देखो, सेम लाइन पे नहीं है, नॉट action reaction, ठीक है। तो मान लो कि हमारे टेबल के ऊपर, मान लो कि ये टेबल है कोई, इस टेबल के ऊपर ब्लॉक रखा है, एक फोर्स ऐसे लग रही है नॉर्मल रिएक्शन, एक फोर्स नीचे लग रही है एमजी। क्या ये action reaction है? एमजी जो लग रहा है वो मान लो कि टेबल के ऊपर लग रहा है और नॉर्मल रिएक्शन ब्लॉक के ऊपर लग रहा है। क्या ये नॉर्मल, क्या ये action reaction है? सोचो एक बार।
नहीं है। क्यों नहीं है बताओ? क्योंकि यहाँ पे सब कुछ सेटिस्फाई है, इक्वल एंड अपोजिट भी हैं, साइमल्टेनियस भी हैं, सेम लाइन पे भी हैं, अलग-अलग बॉडीज पे भी हैं, लेकिन यहाँ पे एक चीज सेटिस्फाई नहीं हो रही, दैट इज नेचर। दोनों फोर्सेस का नेचर सेम होना चाहिए। अगर एक, एक, एक नॉर्मल रिएक्शन है, दूसरा भी नॉर्मल रिएक्शन ही होना चाहिए। एक ग्रेविटेशन है, दूसरा भी ग्रेविटेशन ही होना चाहिए। अगर एक इलेक्ट्रोस्टैटिक है, दूसरा भी इलेक्ट्रोस्टैटिक होना चाहिए। These are the conditions to be satisfied. अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होंगी तो ही आप लोग बोलोगे कि that, that means action reaction law है, अदरवाइज नहीं है। Is it clear everyone? तो थर्ड लॉ के बारे में भी आज आपको पता लगा। एक चीज मैं इंपॉर्टेंट जो बताना चाह रहा हूं आज, वो ये है कि ये सारे लॉज पॉइंट मासेस के ऊपर वैलिड है। किसके ऊपर वैलिड है? पॉइंट मासेस, ठीक है। एक्सटेंडेड बॉडीज पे आप इन लॉज को लगाओगे, लेकिन जब आप सेंटर ऑफ मास पढ़ लोगे उसके बाद, सेंटर ऑफ मास से पहले हम जितनी भी बॉडीज पढ़ेंगे सबको क्या मानना, क्या मानना पड़ेगा? Point masses. Is it clear? इसलिए आप लोग एफबीडी बनाना सीखोगे, इसलिए आप लोग नेचर ऑफ फोर्सेस के बारे में बात करोगे, इसीलिए सब कुछ क्लियर एवरीवन। एक बात और कि ये जो मैं आपको बता दूं कि ये जो लॉज होते हैं ये लोकल लॉ होते हैं। कौन से लॉ होते हैं? Local law. लोकल लॉ का मतलब होता है कि ये सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट को देख रहे हैं, इनको मतलब नहीं है कि बॉडी का पास्ट क्या था, इनको मतलब नहीं है कि बॉडी का फ्यूचर क्या होगा। क्लियर एवरीवन? तो इनको हिस्ट्री से मतलब नहीं है, ठीक है, इनको ज्योग्राफी से मतलब नहीं है, इनको मतलब है सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट से कि फिलहाल बॉडी मेरी ये है, इस बॉडी पे मैं फोर्स लगा रहा हूं, फोर्स लगाने के बाद ये ये इफेक्ट आ रहे हैं, बस। These kind of considerations we have, और ये आप लोगों को समझ में आनी चाहिए। कोई दिक्कत इसमें नहीं? चलिए, तो यहां तक थी हमारी थ्योरी तीनों लॉज की। इसके बाद मैं आपको कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करूंगा, बेसिक न्यूमेरिकल्स, ताकि आज के लेक्चर का थोड़ी बहुत ही नॉलेज आपको, अ, न्यूमेरिकल्स में लगानी आनी चाहिए, राइट। कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं and let's start. So guys, ये हैं मेरे कुछ क्वेश्चंस जो आप देख रहे हो, ठीक है। ये बहुत ही नॉर्मल से क्वेश्चंस हैं जो बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम देते हैं कई बार, ठीक है ना। बच्चे काफी कंफ्यूज हो जाते हैं इन प्रॉब्लम्स में, ठीक है। लेकिन ये बहुत ही बहुत ही बेसिक सी प्रॉब्लम्स हैं, अगर आप अच्छे से सॉल्व करोगे तो आराम से आ जाएंगे, राइट। तो ध्यान से देखो, सबसे पहला प्रॉब्लम देखो। सबसे पहले प्रॉब्लम में बोला हुआ है constant force F is applied on a stationary particle of mass M. एक पार्टिकल है मास एम का, उसके ऊपर एक फोर्स अप्लाई करी गई। Velocity attained by the particle in a certain displacement will be proportional to. Velocity की बात पूछी है, किसके प्रोपोर्शनल होगा। यहाँ पे एक बात कर दी गई डिस्प्लेसमेंट की और एक फोर्स की, राइट। तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट की टर्म्स में आपको वेलोसिटी निकालनी है। कैसे निकालोगे? क्या आप लोगों को अच्छे से पता है कि F net equal to M A होता है, राइट। तो मैं यहाँ F equal to M into A की जगह क्या लिख रहा हूँ, क्योंकि मुझे डिस्प्लेसमेंट की बात करनी है तो मैं बात कर रहा हूँ V D V by D X, राइट। तो अगर मैं वी डी वी को इधर रखूंगा तो ये बन जाएगा F by M D X, right. दोनों तरफ इंटीग्रेट कर देंगे गाइस, तो ये आ जाएगा v square upon two equals to F by M into x. तो ध्यान से देखेंगे आप लोग तो यहां से मुझे जो v की वैल्यू मिल रही है वो मुझे मिल रही है अंडर रूट में two F by M into x. तो v किसके प्रोपोर्शनल आ रहा है भाई, one upon under root M के, राइट। तो one upon under root M is my answer, fourth option सही है। क्लियर एवरीवन? याद रखिए मैंने डिस्प्लेसमेंट की फॉर्म में निकाला है, सेम वैसा ही क्वेश्चन मैं एक और लेके आया हूं ताकि बच्चों को कंफ्यूजन दूर हो जाए। देखो ध्यान से, एक मिनट ना, ये वाला क्वेश्चन देखो। इस वाले क्वेश्चन में देखो सेम स्टेटमेंट है, कांस्टेंट फोर्स अप्लाई करी आपने, स्टेशनरी मास पे ही अप्लाई करी वापस, ठीक है ना, velocity attained by the particle दोबारा फिर से पूछ रहा है, लेकिन सर्टेन इंटरवल ऑफ टाइम, इस बार टाइम के फॉर्म में निकालना है, ठीक है। तो क्या करेंगे, दोबारा फिर से F net equal to M में, फिर से F equals to M into what is A इस बार, ए की वैल्यू रखेंगे इस बार D V by D T. सब काइनेमेटिक्स में सिखा चुका हूं, नहीं पता तो एक बार लेक्चर देख लो जाके, ठीक है। तो ध्यान से देखो इस बार क्या करेंगे, इस बार दोबारा फिर से इंटीग्रेट करेंगे तो F by M D T equals to D V, integrate कर देते दोनों तरफ, तो इंटीग्रेट करेंगे तो यहाँ से क्या मिलेगा मुझे, v equals to F by M into T. इस बार v किसके प्रोपोर्शनल आ रहा है, वन बाई एम के, तो आंसर आएगा सेकंड ऑप्शन। थोड़ा सा फर्क है क्वेश्चन में, थोड़ा सा समझ पाए तो अच्छी बात है, समझ पाए तो चैनल को सब्सक्राइब करो, नहीं समझ पाए तो अगर सब्सक्राइब करा हो तो अनसब्सक्राइब कर दो, राइट, कुछ भी दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट फोर्स, नेक्स्ट वाला, a force produces the acceleration A one in a body. मान लो कि एक बॉडी है एम वन मास की, इस बॉडी के ऊपर अगर एफ फोर्स लगती है तो उसके अंदर एक्सेलरेशन आती है ए वन, राइट। दूसरी बात, अगर सेम फोर्स आपने दूसरी बॉडी पे लगा दी, मान लो एक और बॉडी है एम टू मास की, उसके ऊपर भी सेम फोर्स आपने लगाई तो उसके अंदर एक्सेलरेशन आती है ए टू। उन्होंने बोला अगर आपने दोनों बॉडीज को कंबाइन कर दिया और सेम फोर्स अप्लाई करी तो अब बताओ एक्सेलरेशन कितनी आएगी। तो अगर मैं दोनों फोर्स, दोनों बॉडीज को कंबाइन कर दूं तो M one plus M two बन जाएगी ना। अगर आपने दोबारा फिर से फोर्स लगा दी एफ, तो इस बार एक्सेलरेशन क्या आएगी वो निकालना है, ठीक है। कैसे करोगे बोलो? हाँ चलिए, आप लोगों को अगर, अगर फर्स्ट वाली बॉडी में हम लोग, अ, F net equal to M A लगाएंगे तो एफ नेट कितना है, एक्सटर्नल फोर्स कितना है, कैपिटल एफ। याद रखें इंटरनल फोर्स से हमें कोई मतलब नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एक्सटर्नल फोर्स से मतलब है, राइट। और एक बात और याद रखनी है, जिधर की तरफ जाती है एक्सेलरेशन वो वाली साइड होती है पॉजिटिव। क्या होती है वो? पॉजिटिव। सबसे पहले फर्स्ट वाली बॉडी पे लगाएंगे तो एफ इक्वल्स टू आएगा M one A one, right, आएगा ना, बिल्कुल आएगा। अच्छा अब सेकंड इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन, सेकंड वाली बॉडी पे लगाते हैं तो एफ इक्वल्स टू आएगा एम टू ए टू, ये आएगा इक्वेशन नंबर टू। और थर्ड वाली बॉडी पे मान लो कि एक्सेलरेशन ए आ गई तो आप बोलोगे F equals to M one plus M two into A, हाँ या ना, बिल्कुल बोलोगे। चलिए एफ इक्वल्स टू बताओ मुझे पहले वाली इक्वेशन से एम वन की वैल्यू क्या आ रही है, F one, F upon M A one, F upon A one plus दूसरे वाली बॉडी से F upon A two into A, right. F F F सब चम्मा चम्मा हो गया कॉमन आके, राइट और रॉन्ग? बिल्कुल। तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, ध्यान से देखना, one equals to A one A two LCM आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा A one plus A two into A. तो ए की वैल्यू क्या आ रही है भाई, A one A two upon A one plus A two, that is my acceleration for the complete body. तो मेरे हिसाब से आंसर कौन सा आ रहा है, थर्ड ऑप्शन, राइट। नेक्स्ट देखो, एक और क्वेश्चन लेके आया हूं ताकि action reaction के बारे में थोड़ा सी बात क्लियर हो जाए। Action reaction can never balance out, मतलब कभी भी आप ऐसा नहीं करते कि एक्शन, एक्शन से रिएक्शन को काट दिया और खत्म हो गया सब कुछ। क्यों, क्या रीजन है इसके पीछे? क्या ये इक्वल होते हैं बट नॉट अपोजिट ऑलवेज? ये तो गलत है। They are unequal in magnitude, ये भी गलत है क्योंकि action reaction तो हो ही नहीं सकता ऐसा। Do they are equal in magnitude and opposite in direction, they act on the different bodies. Yes, that is the perfect reason, क्योंकि ये दोनों जो फोर्सेज होती हैं अलग-अलग बॉडीज पे लगती हैं, इसलिए एक दूसरे को कैंसिल आउट नहीं करती हैं, यही रीजन है हमारा, ठीक है। तो ये कुछ छोटे-छोटे क्वेश्चंस हमने किए ताकि हमारा कुछ कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाए। लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। एक लीनियर momentum बॉडी का दिया हुआ है और लीनियर momentum की इक्वेशन दी हुई है A plus B T square, right. Hmm, A और बी कांस्टेंट है, net force acting on the body ये बताना है। नेट फोर्स कैसे निकालते हैं कि आपको पता है, F equals to D P by D T होता है भाई। चलिए D by D T, differentiation सबको करना आता है, A plus B T square का डिफरेंशिएशन कर दो भाई, क्या आएगा बताओ, क्या आएगा बताओ। एफ इक्वल्स टू ए का डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा और बी टी स्क्वायर का टू बी टी, राइट ना। तो F is proportional to T, खत्म। तो कौन सा ऑप्शन आएगा, fourth option. The net force acting on the body for one dimensional motion is proportional to T. अब बताओ यहां तक कोई डाउट हो तो, सबको समझ में आ गया? अगर अच्छे सबको समझ में आया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो और शेयर कर दो वीडियो को, ठीक है। लाइक वाइक होते रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और कमेंट में बताओ मुझे कुछ भी, अगर कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी दिक्कत है या कुछ भी चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो प्लीज़ कमेंट बिलो। मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि कमेंट के आंसर देता रहूँ, ठीक है। चलिए, थैंक यू एवरीवन।